ये कहानी है एक आम लड़के चोए Yee Jae की, जो अपनी दुख भरी ज़िंदगी को खुद ही खत्म कर लेता है। पर डेथ को ये बात पसंद नहीं आई कि तुमने तो मुझे यानी डेथ को मज़ाक ही समझ लिया है। डेथ Yee Jae को यह एक पनिशमेंट दे देती है कि तुम्हें मरना बहुत आसान लगता है ना, तो तुम अब एक बार नहीं बारह अलग अलग बार मरोगे। कहानी की शुरुआत हुई Yee Jae से, जो अपनी गर्लफ्रेंड जीसू से बात करते करते एक जॉब इंटरव्यू देने जा रहा था, पर रास्ते में ही कुछ ऐसा हुआ जिसने Yee Jae की पूरी ज़िंदगी ही बदल दी। एक आदमी को अपने सामने मरते देख वो बहुत ही घबरा गया, जिस वजह से अपने इंटरव्यू में जा Yee Jae कुछ भी बोल नहीं पाता। ये जॉब उसके लिए बहुत ज़रूरी थी, उसके ऊपर बहुत बड़ा स्टूडेंट लोन है जो चुकाने के लिए फिर उसने छोटी मोटी नौकरियाँ करनी शुरू कर दी। वो हर वो काम करता जिसमें थोड़े बहुत पैसे मिल सकें। लोग शादी कर रहे हैं, सेटल हो रहे हैं, तो वो बस इन चीज़ों के सपने देख रहा है। सात साल बाद बहुत कोशिशों के बाद वो फिर से उसी कंपनी में इंटरव्यू देने पहुंच गया और अब की बार उसका इंटरव्यू भी बहुत अच्छा जाता है। वो लोग उसकी इस क्वालिटी से इम्प्रेस थे कि उसने कोई अच्छी जॉब ना होने के बावजूद भी मेहनत करनी नहीं छोड़ी। सर पर बाप का हाथ ना होने की वजह से उसे जिम्मेदारियों का भी एहसास है। शायद Yee Jae इस जॉब के लिए सिलेक्ट हो जाए, पर जैसे ही वो रूम से बाहर निकला उसे एक कॉल आती है कि उसके जिस दोस्त की एक स्कीम में उसने अपने सारे पैसे लगाए थे वो उनके पैसे डुबाकर भाग निकला। Yee Jae की पूरी जिंदगी की सेविंग्स खत्म हो चुकी थी, वो पूरी तरह टूट गया। रास्ते में जाते हुए उसे अपनी गर्लफ्रेंड दिखी जिसको घर छोड़ने एक अमीर आदमी आया हुआ है। वो अपनी गर्लफ्रेंड के पास गया, उसकी गर्लफ्रेंड उसे एक एनवलप पकड़ाती है, पर Yee Jae ने बोलना शुरू कर दिया कि तो तुमने नया बॉयफ्रेंड बना लिया, हाँ तुम्हें वैसे भी मुझ जैसे लूजर पर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, मैं तुम पर बस एक बोझ हूँ। उसकी गर्लफ्रेंड उसे समझाने की कोशिश करती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, पर Yee Jae को अपने फेलियर के आगे कुछ दिख ही नहीं रहा। उसे यही लग रहा था कि वो अपने साथ साथ अपनी गर्लफ्रेंड की ज़िंदगी भी खराब कर रहा है। वो उसे वो एनवलप वापस कर अपने घर की ओर चल दिया। यहाँ भी उसका सारा सामान बाहर पड़ा है, घर में ताला लगा हुआ है क्योंकि Yee Jae ने अपना रेंट भी नहीं भरा था। पूरी रात बारिश होने की वजह से उसका सारा सामान भीग गया। कंपनी से उसे मैसेज आ गया कि आप जॉब के लिए सिलेक्ट नहीं हुए हैं। अब इतने फेलियर और दुख से निकलने का Yee Jae को एक ही तरीका सूझा। वो बड़ी सी बिल्डिंग पर चढ़ बस यही कहता है कि मैं चाहे कुछ भी कर लूं, मेरा कुछ भी नहीं बनने वाला, और मौत बस एक तरीका है मेरी इन सारी तकलीफों को ख़त्म करने का।
ये जे जैसे ही बिल्डिंग से कूदा, उसके फोन पर एक कॉल आती है उसके मोम की, पर अगले ही पल वो देखता है कि वो मरा ही नहीं, वो तो बल्कि एक प्लेन में है। उसका चेहरा बदला हुआ था, साइड में एक औरत भी है। वो औरत यहाँ कहती है कि मौत बस एक तरीका है तुम्हारी सारी तकलीफें खत्म करने का, तुम मौत से बिल्कुल भी नहीं डरते। यही सब लिखा है ना तुमने अपने आखिरी लेटर में। कोई बात नहीं, तुम अब मर चुके हो और मैं इस चीज का प्रूफ हूँ। वो डेथ थी। वो दोनों एकदम से टेलीपोर्ट हो एक बड़े से खंबे पर पहुंच गए जिसपे कई जिंदा लाशें लटकी हुई हैं। डेथ यीजे को यहाँ सजा देने लाई है, सजा उसका मजाक बनाने की। उसने उसे खंबे से नीचे खून के समुद्र में फेंक दिया, जहां से वो फिर टेलीपोर्ट हो गया प्लेन में, किसी और इंसान के शरीर में। ये जे पूछता है सजा क्या है? डेथ ने कहा कि भगवान ने इंसानों को एक वरदान दिया हुआ है, मैं तुझसे वो छीन लूंगी। इंसान सिर्फ एक बार मरते हैं, पर तुम अब एक नहीं बारह बार मरोगे। तुम्हें अंदाजा होगा कि मौत कितनी दर्दनाक चीज है। ये जे अब बारह बार ऐसे इंसानों के शरीर में जाएगा जिनकी मौत होने वाली है, पर अगर वो बारह में से किसी एक बार भी मरने से बच गया, वो उस इंसान के शरीर में जिंदा रह सकता है। ये जे रोने लगा कि मुझे तो जीना ही नहीं, जिंदगी मेरे लिए नरक बन चुकी है। डेथ वहां से गायब हो गई और ये प्लेन तूफान के बीच फंस गई। यीजे को पता था कि वो मरने वाला है, तो उसने जल्दी से सेफ्टी किट लगा ली। पर प्लेन की एयर होस्टेस उसे कहती है कि सर डरिए मत, मौसम थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। और हुआ भी ऐसा ही, मौसम साफ हो गया। ये जे प्लेन में घूमने लगता है। यहाँ बहुत ही महंगा ब्रांडेड सामान रखा हुआ था कि तभी एक चमकीला सा पत्थर यीजे के सर में घुस गया। ये उस इंसान की मेमोरीज थी जिसके शरीर में यीजे है। ये आदमी पार्क जिन ते एक बहुत बड़ी कंपनी के मालिक का दूसरा बेटा था। इसका कंपटीशन बस इसका बड़ा भाई है, जिसे हराना ही इसकी जिंदगी का इकलौता लक्ष्य भी था। जिनते अपने भाई को पीछे छोड़ कंपनी का नया सीईओ बस बनने ही वाला है। यीजे को भी समझ आ गया कि मैं तो एक बहुत ही अमीर आदमी के शरीर में हूँ, मैं तो अपनी जिंदगी आराम से जी सकता हूँ। पर जैसे ही वो खुश हुआ, उनकी प्लेन के इंजन में आग लग जाती है। पूरी प्लेन देखते देखते ब्लास्ट हो गई। यीजे की आंख खुली एक काली सी जगह में। डेथ उसे बताती है कि अब उसके पास बस ग्यारह मौके हैं। उसने उसे सब समझाया कि जिस इंसान के शरीर में तुम गए वो बिना अपनी जान बचाए पहले ही मर चुका है, पर जहां से तुम उसके शरीर में एंटर हुए तुम अपनी जान बचा सकते हो, और ये कैसे होगा वो तुम्हें देखना है। ये जे पूछता है कि भला मैं चलती प्लेन में अपनी जान कैसे ही बचाऊं। वो ये भी पूछता है कि अगर मैं बारह के बारह बार नहीं बच पाया तो क्या।
डेथ ने कहा, हेल, तुम हेल में जाओगे, आओ तुम्हें एक बार दिखा ही दूं हेल होता कैसा है। हेल की चीखें सुन इतना दर्द देख ये जे रोने लग गया। वो कहता है कि मैंने तो कुछ भी ऐसा गलत किया ही नहीं कि मैं हेल में जाऊं। तो डेथ ने कहा कि तुम मेरे पास मेरे तुम तक आने से पहले आ गए और यही तुम्हारी गलती है। अब असली हेल देखने के बाद यीजे को किसी ना किसी तरह यहाँ आने से बचना है, उसे अब जिंदा रहना होगा। सेकेंड राउंड शुरू हुआ। वो एक ऐसे इंसान के शरीर में था जो बिना पैराशूट के स्काई डाइविंग कर रहा है। उसकी मेमोरीज यीजे के अंदर आई। इस आदमी के नाम बहुत ही खतरनाक खतरनाक वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हैं और ये ऐसे जानलेवा काम करता ही रहता है। आज वो बिना पैराशूट के स्काई डाइविंग कर रहा था, जो सही तरीके से करने पर उसे तीन बिलियन रुपए मिलेंगे। वो चमकीला पत्थर इंसान की सारी यादों के साथ साथ उसकी एबिलिटीज भी यीजे को देता है। तो वो अब बहुत ही कॉन्फिडेंटली हवा में उड़ने लगा। उसे नीचे एक नेट पर लैंड करना है। वो तेजी से नेट की ओर बढ़ा, पर अंत मौत ही थी। यीजे की आंख फिर से उसी काली जगह पर खुली। वो डेथ को कहने लगा कि मैं तो जैसे ही आंख खोल रहा हूँ मौत मेरे सामने है, मैं भला ऐसे कैसे बचूंगा। डेथ कहती है कि बच सकते हो, इन सभी मौतों से बचा जा सकता है। अब बारी थी अगली मौत की। यीजे ने एंटर किया एक स्कूल के बच्चे के शरीर में। ये लड़का है कौन? इसके पिता जब ये पाँच साल की उम्र का था तभी गुजर गए। इसकी मोम ने ही मेहनत कर इसको पाला पोसा, पर कौन को स्कूल जाने से नफरत थी। यहाँ बच्चे इसे बुली करते। सबसे दर्दनाक बात तो ये थी कि कौन को अपने मोम के मेहनत से कमाए पैसे इन बुलिस को देने पड़ते। कौन मरना चाहता है, उससे ये सब और सहा ही नहीं जा रहा। ये जे ये सब जान पहले तो दुखी हुआ, पर तभी उसे समझ आया कि ये इंसान तो तभी मरेगा जब वो खुद की जान लेगा। मतलब मैं अब की बार मौत से बच सकता हूँ। तभी पुलिस उसे तंग करने लगे तो वो भी कौन की तरह चुप नहीं बैठा। ये जे पुलिस पर वापस हमला करता है, पर वो इतने सभी को एक साथ संभाल नहीं पाया। वो लोग उसे साइड में जब बहुत मारते हैं, पर यहाँ उसने ध्यान दिया कि इस ग्रुप की आपस में थोड़ी नहीं बनती। ये जे इस चीज का फायदा उठाता है। वो अगले दिन वॉशरूम में उस ग्रुप के एक ताकतवर लड़के को कहता है कि तुम इतने ताकतवर हो फिर भी उससे पिटते हो, तुम मुझसे इतना क्यों डरते हो। ये सुनकर वो ताकतवर लड़का गुस्सा हो गया कि मैं उसे नहीं डरता, वो तो उसके साथ एक और लड़का है जो एरिया में सबसे ताकतवर है, अगर मैं इसको कुछ कहूँगा तो उसका दोस्त मुझे बहुत मारेगा। ये जे को अब एक ऐसा प्लान बनाना होगा जिससे अपनी ये बुलिंग खत्म कर पाए। वो दोपहर को ग्रुप के लीडर पर अपना खाना गिरा देता है। ग्रुप का लीडर अपनी सबके सामने हुई इतनी बड़ी बेइज्जती देख सीधा अपने दोस्त के पास गया। वो उन सबको क्लास में लाया, पर जब उन्होंने देखा कि इस छोटे से बच्चे ने इसे मारा और ये सब किया, वो लोग भी ग्रुप के लीडर को छोड़ चले गए कि हम इस छोटे से बच्चे को नहीं पीट रहे और तुम वापस से अपने छोटे मोटे काम लेकर हमारे पास मत आना।
वो लोग यहाँ से चले जाते हैं। अब इसके पास कोई सपोर्ट नहीं था। ताकतवर लड़का भी यीजे की तरफ हो जाता है। अब उसे कोई तंग नहीं करेगा। यीजे शाम को वॉक पर निकल गया ताकि अपने शरीर को थोड़ा और ताकतवर बना सके। पर तभी वो लड़का यहाँ आता है। वो कहता है कि ये सब तुम्हारी गलती है। उस लड़के ने अगले ही पल गुस्से में यीजे को पत्थर मार मार जान से मार दिया। यीजे को डेथ के पास होश आया। उसने कहना शुरू कर दिया कि भला ये क्या बात है, उस लड़के ने मुझे क्यों मार दिया? वो डेथ को कहता है कि ये सब तुमने किया है ना, मैं तो आराम से बच ही गया था, तुमने मुझे मरवाया ना। डेथ उसे धक्का मार कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया, ये सब तुम्हारे ही किए का फल है, तुम्हारे लिए फैसले ही ये सब डिसाइड कर रहे हैं। अब बारी थी अगली मौत की। यीजे ने एंटर किया एक किडनैप्ड इंसान की बॉडी में। ये आदमी ली दुनिया की सबसे बड़ी क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन का फिक्सर था, जो हर काम करता, चाहे किसी को मारना हो, पर ये अपने बॉस की बेटी के प्यार में भी है। वो दोनों अपने बॉस के 10 बिलियन रुपए लेके भाग निकले, पर जब तक वो अपनी लवर के पास पहुंचता उसका बॉस उसे पकड़ लेता है। यहाँ यीजे उसकी एबिलिटीज की मदद से सबसे लड़ने लगा। वो एक एक कर सबको मार देता है। उसके दिमाग में एक आइडिया आया कि चलो पहले तो ये 10 बिलियन रुपए ढूंढे जाएं, अगर उसे ये मिल गए तो अगले जन्मों में भी वो उनका इस्तेमाल कर पाएगा। इस इंसान की एबिलिटीज बहुत तगड़ी थी। वो एक एक कर अपने पीछे आ रहे सभी गुंडों को धूल चटा सीधा पहुंच जाता है अपनी गर्लफ्रेंड के पास। वो दोनों मिले। उसकी गर्लफ्रेंड उसे पैसों के बारे पूछती है, पर जैसे ही यीजे ने उसे पैसों के बारे बताया, उसी ने यीजे को गोली मार दी। डेथ यीजे की यह हालत देख हंसने लगती है। उसके पूछने पर कि इस आदमी की गर्लफ्रेंड ने ही उसे क्यों मार दिया, डेथ ने बताया कि जैसे तुमने अपने आप को पैसे खो जाने के लिए मार लिया था, वैसे ही उसने भी तुम्हें पैसे के लिए ही मार दिया। पर यहाँ सामने आया कि यीजे ने उस लड़की को पैसे की असली लोकेशन बताई ही नहीं। अब वो अपनी अगली जिंदगी में खुद जा वो पैसे लेने वाला है। यीजे ने एंटर की एक जेल में कैद कैदी की बॉडी। उसको लगा कि उसका तो पैसों वाला सारा प्लान ही चौपट हो गया, पर ये इंसान चार दिनों में रिहा होने वाला था। यहाँ इससे पहले यीजे को इस लड़के की मेमोरीज मिलती, उसका सामना हुआ उस लड़के से जिसने गुस्से में आ उसे मार दिया था। जेल में सब उससे डरते हैं क्योंकि सबको लगता था कि वो एक पागल किलर है। यीजे ने गुस्से में उसको मारना शुरू कर दिया। उनके साथ ही उनको हटाते हैं और तभी यीजे को इस लड़के की मेमोरीज भी मिल गई। ये है चोटे सेंग, जिसका बचपन से ही सपना एक एमएमए फाइटर बनना था, पर घर पर पैसों की कमी से उसे अपना ही सपना पीछे छोड़ना पड़ा। वो आसान तरीके से पैसे कमाने के लिए एक आदमी का हिट एंड रन केस अपने सर ले लेता है। उसकी एज कम थी तो उसे सजा कम मिलेगी, पर वो लड़की जो गाड़ी के आगे आई थी वो मर जाती है और चोटे सेंग के ऊपर मर्डर का केस लग गया।
उसको सजा तो दो साल की मिली, पर अब वो कभी भी एक एमएमए फाइटर नहीं बन सकता। वो ज़्यादा पैसे माँगता है। टेसेंग ने कहा कि तुम अगर पैसे नहीं दोगे तो मैं सारी सच्चाई पुलिस को बता दूँगा। सामने वाला आदमी उसे धमकी देता है कि बेटा बचकर कहीं ये होशियारी तुम्हें मरवा ना दे। इसका मतलब है कि यीजे को जेल में बचकर रहना है। कोई भी यहाँ उसे मार सकता था, पर वो सबसे पहले उस लड़के का सच सबके सामने लाता है कि ये कोई पागल किलर नहीं, बल्कि इसने बस एक छोटे से बच्चे को जिसको ये बुली करता था उसको जान से मार दिया था, वो भी पीठ पीछे से। सब कैदियों ने उसे मारना शुरू कर दिया। अब उनके बीच उसका कोई डर नहीं बचा। पर जब ये जे जेल में काम कर रहा था, बाकी कैदियों ने उस पर हमला कर दिया। वो लोग शायद उस आदमी के कहने पर उसे मारना चाहते हैं। ये जे सबसे लड़ा, मजबूत शरीर होने के कारण वो सबको हरा देता है। यहाँ उसका एक दोस्त भी बना। वो दोनों ही कुछ दिनों बाद जेल से रिहा हो जाते हैं। वो आदमी यीजे को पैसे देने के लिए यहाँ आया हुआ था, पर यीजे ने पैसे नहीं लिए। उसने कहा कि नहीं, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मैं सच्चाई की जिंदगी जीना चाहता हूँ और बस इतना चाहता हूँ कि हम दोनों कभी भी एक दूसरे को ना दिखें। यीजे सीधा यहाँ से वहाँ गया जहाँ उसने 10 बिलियन रुपए छुपाए हुए थे। उसे पैसे मिल गए और वो थोड़ी देर के लिए वहीं सो गया। पर सोते हुए उसे सपना आया अपने मोम का। ये जे उठता है, उसे इस लड़के की मोम की कॉल आ रही थी। उसने नाना करते हुए कॉल उठाई, वो उसे घर बुला रही हैं। ये जे उन्हें चाहते हुए भी मना नहीं कर पाया। वो आधे पैसे को रेलवे स्टेशन के एक लोकर में बंद कर और आधे पैसे को ले उस लड़के की मोम की ओर चल दिया कि आधा पैसा उनको दे दूँ, पर रास्ते में ही उस पर कोई हमला कर देता है। ये आदमी उस लड़की का बाप था जिसके मर्डर केस में टेसेंग जेल गया था। वो अपनी लड़की की मौत का बदला लेने आया है। ये जो उन्हें सब बताने लगा कि मैंने उसे नहीं मारा, पर तभी कोई और वहां आता है जिससे डर उस लड़की का बाप वहां से चला गया। ये वही लड़का है जो यीजे को जेल में मिला था। वो भी उसे मारने आया है। उसे भी उन लोगों ने पैसे दिए थे और वो बस एक अच्छे मौके की तलाश में था। वो लड़का यीजे को मार देता है। उसे अभी भी टेसेंग की मोम की कॉल आ रही है। यीजे अपनी मोम को याद कर रोते रोते उठा। वो बिना देरी किए अगली जिंदगी में जाता है क्योंकि उसे जल्दी से वो पैसे लोकर से निकालने थे। पर अब की बार वो बना एक बच्चा। अब इस बच्चे की कहानी ये है कि इसके माँ-बाप इसे प्यार ही नहीं करते और इसे अंत में मार भी वही देते हैं। ये जे को समझ आ गया था कि डेथ को उसके पैसों के प्लान का पहले से ही पता था, पर डेथ कहती है कि उसे इन सब चीज़ों से फर्क नहीं पड़ता, वो बस तभी बीच में आएगी जब यीजे किसी और को मारने की कोशिश करेगा। यीजे कहता है कि नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। वो अगली जिंदगी में गया। उसे सबसे पहले फिर से अपने पैसे लेने हैं क्योंकि जल्द ही वो लोकर्स खाली होने वाले थे। उसने लोकर से पैसे निकाले, पर जब उसका ध्यान पास में एक शीशे पर गया तो उसने देखा कि वो तो एक मॉडल है। ये व्यक्ति जैनगोन यू एक मॉडल था। उसकी गुड लुक्स की वजह से पैसे की भी कोई कमी नहीं थी। तभी उसे अपने दोस्त की कॉल आई जो उसका एक वीआईपी पार्टी में वेट कर रहा है। वो सीधा सब कुछ भूल पार्टी में गया और पीकर टुन हो गया। यहाँ उसकी मुलाकात एक इंसान से होती है जिसे शायद उसने कहीं देखा है, पर उसे अच्छी तरह कुछ याद नहीं आ रहा। पार्टी में बहुत पीने के बाद सुबह यीजे जैंगोन यू के भाई के साथ उसके कैफे में काम करवाने जाता है और यहीं उसकी मुलाकात हुई यीजे की गर्लफ्रेंड जीसू से। जैंगोन यू की बॉडी में यीजे जीसू को अपने तरफ आते देख एकदम फ्रीज हो जाता है। उसे पता लगा कि वो यहाँ रोज आती है। दरअसल अब वो एक राइटर बन चुकी थी। उसने एक नॉवल लिखी है टू you in future. Jisoo को इस नॉवल के लिए एक प्राइज भी मिला था। उस रात उस एनवलप में इसी नॉवल की प्राइज मनी थी। ये जे सीधा सबसे पहले जा नॉवल पढ़ता है। वो अपने पुराने समय को याद करने लगा क्योंकि इस नॉवल में जीसू ने उन दोनों के बारे ही लिखा था, कैसे वो दोनों एक दूसरे के साथ थे चाहे चीजें जितने भी मुश्किल थी। जीसू को कभी भी यीजे के इतने सक्सेसफुल ना होने से फर्क ही नहीं पड़ा। यहाँ यीजे को ये भी दिखा कि जो लड़का उस दिन यीजे के साथ था वो उसका बड़ा भाई है। अगले दिन यीजे ने जीसू से बात की। वो उसे अपने साथ हो रही सारी चीजें एक नोवेल का आइडिया कहकर सुनाता है कि कैसे उसके करेक्टर ने सुसाइड की और डेथ ने उसे पनिशमेंट दी। वो दोनों ये बात करते करते अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन जीसू उसे पूछती है कि तुम्हारा करेक्टर कभी अपनी मॉम से मिलने क्यों नहीं गया, जिसका यीजे के पास कोई जवाब नहीं था। यही उन दोनों को देर रात हो गई तो जीसू अपने घर निकल जाती है। बारिश पड़ने लगी। यीजे जीसू के लिए छाता लेकर गया, पर जैसे ही वो वापस कैफे में आता है उसे खबर मिली कि बाहर एक लड़की का एक्सीडेंट हो गया। यीजे भागा, वहां वो छाता भी था पर जीसू का नहीं। जीसू ठीक है, वो उसे देखती है और कहती है कि मैंने तुम्हें देखा, तुम बहुत डरे हुए थे। यीजे कहता है कि हाँ, मुझे लगा कोई मेरा करीबी है। जीसू कहती है ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ था जब मेरे एक करीबी की मौत हो गई। यहाँ जीसू यीजे को अगले दिन मिलने से भी मना कर देती है। उसने कहा कि तुम मुझे किसी की याद दिलाते हो, मैं तुमसे अब नहीं मिल सकती। अगले दिन यीजे ने जीसू को उसको याद करते रोते देखा। उसकी मुलाकात यहाँ अपनी मोम से भी हो गई। वो भी अपने बेटे के जाने से बहुत दर्द में है। यीजे को अपनी गलती का एहसास हुआ कि उसने कैसे अपने चाहने वालों को दुख दिया है। वो जीसू से मिला। यीजे आज उसे सारा सच बताने वाला था।
वो उसे कहता है कि कुछ समय पहले मेरी भी एक गर्लफ्रेंड थी जिसे फर्क नहीं पड़ता था कि मैं क्या करता हूँ। उसने मेरे वेटर होने के बावजूद भी अपने कलीग्स के सामने मुझे बॉयफ्रेंड कहकर इंट्रोड्यूस किया बिना किसी शर्म के। यीजे ने यहाँ वो बातें बोली जिससे जीसू को पता लग जाए कि वही उसका बॉयफ्रेंड यीजे है और ये कहानी जो वो सुन रही थी वो उसी की है। यीजे ने जैसे ही उसे अपना नाम बताया, उन दोनों का एक्सीडेंट हो गया। जीसू तो उसी वक्त मर गई, पर यीजे ने देखा कि जिसने उसे मारा वो वही व्यक्ति है जिसने उसे बिना पैराशूट जंप करने पर पैसे देने थे, जिसने जेल में उसे मारने के लिए पैसे दिए, जिसने प्लेन में अपने भाई को मरवाया और अब वो फिर से यीजे को अपने हाथों से मार देता है। दोस्तों, ये कहानी आधी हुई यहीं पर खत्म। इसके बाकी के चार एपिसोड्स अभी रिलीज होने बाकी हैं। हम उनके एक्सप्लेनेशन ले फिर से मिलेंगे आपको यहीं पर। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आप आगे की कहानी में क्या हुआ और कैसे ये आदमी इन सारी मौतों से लिंक है वो जान पाएं और कुछ भी मिस ना करें।